हेलो दोस्तों, कैसे हैं? तो दोस्तों, आज मैं आपको Mumbai saga का full movie explain करने वाला हूं। तो बिना समय गवाए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मूवी शुरुआत होती है नाइन्टीज के समय से, जहां पे एक आदमी अपनी कार से जा रहा होता है और वहीं कुछ गुंडे आके उस कार को घेर लेते हैं और उसके कार के सारे शीशे फोड़ के उसे गोली मार देते हैं, वो भी बीच सड़क पे। और जो गुंडे उस आदमी को गोली मारते हैं, उस गुंडे का नाम रहता है अमर्त्या राव। उसके बाद मूवी एटीज का समय दिखाया जाता है। उस समय अमर्त्या राव कोई गुंडा नहीं बना था, यानी हमें अमर्त्या राव का बैक स्टोरी दिखाया जाता है, जहां पे अमर्त्या राव अपनी गर्लफ्रेंड सीमा राव और अपने छोटे भाई श्याम जावेद के साथ वह सब्जी बेच के अपनी हंसी खुशी जिंदगी जीता है। लेकिन उस इलाके में गायटोंडे नाम का एक गैंगस्टर रहता है, जो कि उसके इलाके में उसकी खूब चलती है और वह सभी जगह से हफ्ता लेता है। और अमर्त्या राव के पास गायटोंडे के कुछ गुंडे हफ्ता मांगने के लिए जाते हैं। इस बात से वहाँ के जितने भी सब्जी बेचने वाले लोग रहते हैं वो सभी परेशान रहते हैं कि उनका जितना कमाई नहीं रहता है उतना ज्यादा तो वो हफ्ता ले लेते हैं, अगर हफ्ता नहीं दिया तो उससे मारपीट शुरू कर देते हैं। इस बात से अमर्त्या राव का छोटा भाई श्याम जाधव बहुत ही परेशान रहता है। और जब दूसरी बार वे सभी गुंडे आते हैं हफ्ता मांगने के लिए, तब अमर्त्या राव वहाँ पे नहीं रहता है, वह कैरम खेल रहा होता है अपने दोस्तों लोग के साथ। तभी अमर्त्या राव का छोटा भाई उन सभी गुंडों को थोड़ा धमका देता है कि मेरी उम्र बढ़ेगी और तुम लोग की उम्र डाउन होगी, तब क्या करेगा। तब वे सभी गुंडे को गुस्सा आ जाता है और वे गुंडे अमर्त्या राव के भाई को ऊपर से नीचे धक्का दे देता है, जिससे उससे बहुत ही गंभीर चोट आती है। तब अमर्त्या राव को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है और जब अगली बार वे सभी गुंडे हफ्ता मांगने के लिए आते हैं तो अमर्त्या राव उनमें से एक का हाथ काट देता है और उन सभी को बहुत बुरी तरीके से पीट देता है। और इस बात का पता जेल में बैठे गायटोंडे को पता चल जाता है कि कोई अमर्त्या राव का आदमी उसके आदमियों की पिटाई कर दिया है। मूवी में ये नहीं दिखाया गया है कि गायटोंडे किस जुर्म के लिए अंदर गया था और गायटोंडे का उस जेल में उसकी खूब चलती थी, यानी समझ लीजिए, यानी पुलिस का कंट्रोल गायटोंडे के हाथ में था। और गायटोंडे उन पुलिस वालों को बोल के अमर्त्या राव को जेल भिजवा देता है। और वह गायटोंडे अमर्त्या राव को जेल इसलिए भिजवाता है क्योंकि अमर्त्या राव को वह जेल में ही खत्म करना चाहता है। और अमर्त्या राव जेल में जैसे ही लंच के लिए जाता है तो गायटोंडे के आदमी अमर्त्या राव पे हमला कर देते हैं, लेकिन अमर्त्या राव उन सभी गुंडों को पीट देता है। और जेल में एक कैदी रहता है जिसका नाम रहता है नारी खान। अमर्त्या राव का उससे अच्छा खासा दोस्ती हो जाता है। उसके बाद वहाँ के बहुत ही ताकतवर नेता अमर्त्या राव को अपने तरफ करने की कोशिश करता है, यानी अपने पास बुला के वह अपने साथ काम करने के लिए बोलता है। और उस नेता का इतना ज्यादा पावर रहता है कि वह पूरा मुंबई पे राज करता है, यानी पूरा मुंबई उसके कंट्रोल में रहता है। तब वह अमर्त्या राव को बोलता है कि गायतोंडे को खत्म कर दो तो मुंबई तेरी हो जाएगी। तो गायतोंडे का पूरा तरीका से नामो निशान मिटाने के लिए सबसे पहले जरूरी रहता है कि उसके जितने भी कारखाने हैं जिसमें वह बंदूक रखता है, यानी उसके सारे हथियार को वह अपने कब्जे में ले लो, जिससे उसकी ताकत खत्म हो जाएगी और उसे आसानी से मारा जा सकेगा। और अमर्त्या राव और उनके दोस्त जितने भी गायटोंडे के कारखाने हैं जिसमें बंदूक छिपाए रखा है, उन सभी को अपने कब्जे में लेने की कोशिश करता है, ताकि अगर गायटोंडे का अगर हथियार खत्म हो जाए तो वह भी कमजोर पड़ जाएगा और उसे आसानी से मारा जा सकेगा। जिसके लिए गायटोंडे के जितने भी आदमी हैं उन सभी को पकड़ के, उन सभी को मारपीट के गायटोंडे के हथियार वाले जगह का पता लगाता है और सारे हथियार अपने कब्जे में ले लेता है। और वो जो नेता है वह पूरा मुंबई अमर्त्य राव को सौंप देता है, यानी अमर्त्य राव अब पूरा मुंबई का बादशाह रहता है। अगला सीन में हमें दिखाया जाता है एक सुनील खैतान को, वही सुनील जो मूवी के शुरुआत में अमर्त्य राव ने गोली मार दी थी। उसके पापा जो है वो बहुत सालों से मिल चलाते हैं और वह सुनील उस मिल को बेचना चाहते हैं, लेकिन उसके पापा मानते नहीं है, लेकिन वह जबरदस्ती उस मिल को बेचना चाहता है। और उस सुनील की एक पत्नी भी रहती है जो उनका पूरा तरीका से साथ देती है। अगला सीन में अमर्त्य राव का भाई श्याम जाधव को दिखाया जाता है जो कि बड़ा हो गया होता है और वह सीमा राव को अपनी प्यार के बारे में बताता है कि वह एक लड़की से प्यार करता है और वह अपने भाई को इस बारे में बताना चाहता है, लेकिन वह डरता है। तब सीमा अमर्त्य राव को उसके प्यार के बारे में बताता है और वह लड़की के घर वाले से बात करके उन दोनों की शादी करवा देता है और वह मुंबई से उन लोगों को बहुत दूर भेज देता है ताकि उन लोगों पे कोई आंच ना आए, यानी कोई दुश्मन अमर्त्य राव के बदले उन पर कोई अटैक ना कर दे और उनको कोई नुकसान ना पहुंचाए। अगला सीन में हमें दिखाया जाता है कि सुनील जो है अपने पापा को जान से मार देता है और वह गायटोंडे से हाथ मिला लेता है क्योंकि उसे मिल बेचना था और मिल बेचने में वह गायटोंडे उसका साथ देता और सुनील का गायटोंडे से हाथ मिलाने से गायटोंडे का पावर और भी बढ़ जाता, क्योंकि गायटोंडे सुनील का मिल बेचने में जो मदद करता तो उसमें से पंद्रह टक्का यानी पंद्रह करोड़ गायटोंडे को मिलने वाला था, जिससे वह बहुत सारे हथियार खरीदता और उसके पास पावर फिर से आ जाता। और यह बात उस नेता को बिल्कुल पसंद नहीं था और वह नेता अमर्त्य राव को बोलता है, सुनील को खत्म करो या डराओ तो गायटोंडे का पावर अपने आप खत्म हो जाएगा। तब अमर्त्य राव सुनील को डराने के लिए वह उसके पास चल जाता है और उसे धमकी देता है। तब वह सुनील बहुत बुरी तरीके से डर जाता है और वह गायटोंडे के पास जाके उससे कॉन्ट्रैक्ट तोड़ देता है, यानी उससे सारा रिश्ता नाता खत्म कर देता है। उसके अगले सीन में दिखाया जाता है कि अमर्त्य राव का भाई जो है वह शहर से वापस आता है अमर्त्य राव से मिलने के लिए, क्योंकि अमर्त्य राव का बर्थडे रहता है और वह उसे सरप्राइज देना चाहता है, इसलिए वह अमर्त्य राव से मिलने के लिए आता है। लेकिन तभी कुछ गुंडे उन पर हमला कर देते हैं, लेकिन वह किसी तरह बच जाता है। यही बात अमर्त्य राव को पता चल जाती है। तो अमर्त्य राव को लगता है यह हमला सुनील ने करवाई है, लेकिन एक्चुअली में यह हमला गायटोंडे ही करवाता है। उसके बाद अमर्त्य राव सुनील को घेर के वह उसे बीच सड़क पे गोली मार देता है और सुनील का जैसे ही मर्डर हो जाता है बीच सड़क पे, तो उसकी पत्नी जो है वो पुलिस वाले के पास जाके ये बोलती है कि जो कोई भी अमर्त्य राव को गोली मारेगा उसे वह दस करोड़ रुपए देगी। तब सभी पुलिस वाले लालची हो जाते हैं और सभी पुलिस वाले अमर्त्य राव को ढूंढने लगते हैं उसे जान से मारने के लिए। यहीं पे एक इंस्पेक्टर रहता है जिसका नाम रहता है इंस्पेक्टर विजय वह दस करोड़ अपने पास रखना चाहता है, यानी दस करोड़ वह खुद कमाना चाहता है। उसके बाद इंस्पेक्टर विजय जो है अमर्त्य राव के एक आदमी को पकड़ लेता है और उनसे अपने बाकी साथियों का पता पूछता है, लेकिन वह नहीं बताता है तो उसे बंदूक की नोक पे धमकाता है कि तुझे गोली मार दूंगा। तब वह डर के मारे वह सारे साथियों का पता बता देता है। तब वह इंस्पेक्टर अमर्त्य राव के बाकी सभी साथियों को गोली मार देता है। तब अमर्त्य राव को इस बात का शक होता है कि उनके गैंग में भी कोई गद्दार है, यानी उसकी बात वह पुलिस तक पहुंचा रहा है। तब अमर्त्य राव के भाई श्याम जाधव को अमर्त्य राव के एक दोस्त पे शक होता है और वह शक कंफर्म करने के लिए वह उसे फोन करता है और एक जगह मिलने के लिए बुलाता है, लेकिन वह पुलिस को फोन कर देता है और उन सभी का पता बता देता है कि यह जगह अमर्त्य राव मिलने आने वाला है और वे सभी भेष बदल के वहाँ पे छिप जाते हैं। तब सच में पुलिस वाले वहाँ पे आ जाते हैं। तब अमर्त्य राव को इस बात का कंफर्म हो जाता है कि गद्दार वही है। तब अमर्त्य राव का भाई श्याम उसे जाके गोली मार देता है। अमर्त्य राव इस बात से बहुत ज्यादा गुस्सा होता है। इसके बाद पुलिस वाले अमर्त्य राव के खिलाफ शूट एंड साइड का ऑर्डर निकालते हैं। उसके बाद सारा पुलिस अमर्त्य राव को ढूंढने लगती है। तब अमर्त्य राव मुंबई छोड़ के बाहर भाग जाता है और सारा गैंग का जिम्मेदारी श्याम पे आ जाता है और सारा गैंग को वही हैंडल करता है। किसी से हफ्ता वसूलना, किसी को गोली मारना, सारा काम वही देखता है। और इधर श्याम के ऊपर भी उसे गोली मारने का चार्ज लगा दिया जाता है। तब श्याम को हाजिर होना रहता है कोर्ट में और कोर्ट में वह जैसे ही जाता है वैसे ही गैटोंडे के कुछ आदमी उसे गोली मार देते हैं और वह पूरी तरीके से पैरालाइज हो जाता है और इस बात का पता अमर्त्य राव को चल जाता है और वह वहां से वापस आ जाता है मुंबई बदला लेने के लिए और इसी का वेट वो पुलिस वाला भी कर रहा होता है। उसके बाद अमर्त्य राव के भाई श्याम को हॉस्पिटल में भर्ती किया हो रहता है। तब अमर्त्य राव उसे वहां से ले जाना चाहता है, इसलिए वह हॉस्पिटल में जाता है और उसके बॉडी को और उसे उठा के जीप में ले जाता है। उसके बाद इंस्पेक्टर विजय गैटोंडे के पास जाता है अमर्त्य राव का पता पूछने के लिए कि वो तुम्हारा दुश्मन है तो तुम्हें को पता होगा कि अमर्त्य राव कहाँ है। लेकिन इसी के बीच इंस्पेक्टर विजय आ जाता है और अमर्त्य राव और इंस्पेक्टर विजय में बहुत जबरदस्त लड़ाई होती है, लेकिन अमर्त्य राव इंस्पेक्टर विजय को पीट देता है। उसके बाद अमर्त्य राव को इस बात का पता चलता है कि जितने भी इंस्पेक्टर है वे सभी उस नेता के अंडर में काम करते हैं, यानी वो सभी उस नेता के आदमी रहते हैं, यानी उन पुलिस वालों को वही ट्रेनिंग देता है और वही भर्ती करवाता है। तब अमर्त्य राव गुस्सा हो जाता है क्योंकि वह उस नेता के लिए ही काम कर रहा होता है और वो जो पुलिस वाला है वो भी उसी का आदमी रहता है, तो दोनों तो एक ही का आदमी है, तो वह उसे मारना क्यों चाहता है। तब अमर्त्य राव को इस बात का शक हो जाता है कि वे उसे मार के रास्ते से हटाना चाहता है। उसके बाद अमर्त्य राव उस नेता से अपना सारा नाता तोड़ देता है और वह अपने भाई को दूसरे शहर ले जाना चाहता है, इसलिए वह एयरपोर्ट जाता है और अपने प्राइवेट प्लेन में वह दूसरे शहर जाना चाहता है, लेकिन वहाँ पे पुलिस वाला आ जाता है, यानी इंस्पेक्टर विजय आ जाता है और उन सभी में बहुत घमासान लड़ाई होता है, लेकिन आखिर में इंस्पेक्टर विजय अमर्त्य राव को गोली मार देता है, लेकिन वह किसी तरह श्याम को प्लेन में बैठा के वह शहर से बाहर भेज देता है। लेकिन श्याम को ये शक होता है कि उस इंस्पेक्टर को उन सभी का पता कहाँ से मिला कि ये सभी यहाँ से जाने वाले हैं। और इधर अमर्त्या राव मर चुका होता है और उधर अमर्त्या राव का दोस्त उस नेता से हाथ मिला लेता है और यह अमर्त्या राव का दोस्त ही रहता है जो कि अमर्त्या राव का पता बताता है। उसके बाद अमर्त्या राव का मरने के बाद अमर्त्या राव का दोस्त उस जगह का मालिक बन जाता है, यानी मुंबई का अगला डॉन वह बन जाता है और मूवी यहीं पे एंड हो जाती है। तो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पे जरूर कमेंट करें। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।